नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। हरियाणा और जम्मू-कश्मीर विधानसभा के चुनाव नतीजे सामने आ चुके हैं और हम ये कह सकते हैं कि हरियाणा में बीजेपी ने हारी हुई बाजी जीत ली है और कांग्रेस जीती हुई बाजी हार गई है, जबकि जम्मू-कश्मीर में जो चुनाव नतीजे आए हैं उसकी उम्मीद पहले से ही थी और कहा तो हरियाणा के बारे में भी ये जा रहा था कि कांग्रेस इस बार जीतेगी, लेकिन चुनाव नतीजे जो आए हैं वो बीजेपी के पक्ष में आए हैं और जितने भी चुनावी सर्वे थे सब धरे के धरे रह गए हैं। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार संतोष कुमार जी हैं। आइए इनसे समझते हैं कि इन दो राज्यों के चुनाव नतीजे क्या कुछ कहते हैं और आने वाले दिनों के लिए क्या कुछ ये संकेत है। जैसे अब कुछ दिनों के बाद झारखंड में चुनाव होने हैं, महाराष्ट्र में चुनाव होने हैं, तो क्या इसका असर इन राज्यों पर भी पड़ेगा? सर
देखिए, जम्मू-कश्मीर का जो चुनाव परिणाम है यह तो साफ संकेत देता है कि जो 370 हटाया गया था, जो संशोधन हुआ था, वो काम नहीं आया। 370, जो 370 को लेकर के देश भर में ढोल पीटे गए थे और बड़े-बड़े दावे किए गए थे कि भाई कायाकल्प हो जाएगा देश भर में, जो कुछ नहीं जानता, जिसको कोई मतलब नहीं है 370 क्या, वो भी बोल रहा था 370 हटा दिया, बीजेपी की उपलब्धि है। लेकिन वो उपलब्धि तो काम नहीं आई।
जी जी।
वहाँ बीजेपी को शिकस्त खानी पड़ी। लोगों को उम्मीद थी कि भाई 370 में के कारण बीजेपी वहाँ सत्ता में आएगी। लोग दावा करते थे कि कश्मीर में शांति बहाल हो गई है, बीजेपी का जलवा है। तो बीजेपी का तो वहाँ जलवा देखने को नहीं मिला। हाँ, कुछ सीटें बढ़ी बीजेपी को, बीजेपी को गेन हुआ और बीजेपी के लिए उपलब्धि मानी जा सकती है। और वहाँ मुफ्ती मोहम्मद सईद की बेटी महबूबा की हार, हार हुई, वो चारों खाने चित हो गई।
जी
तो जम्मू-कश्मीर के लोगों ने कांग्रेस और फारूक अब्दुल्ला में आस्था जताई और वहाँ किया रिजल्ट देखा जाए तो कांग्रेस के लिए अच्छा है। कांग्रेस के लिए माना जा सकता है कि हाँ, rahulgandhi का जलवा जम्मू-कश्मीर में बरकरार रहा।
बरकरार।
वहीं हरियाणा की बात की जाए तो हरियाणा में सारे आंकड़े फेल हो गए, सारे एग्जिट पोल फेल हो गए और आपने सही कहा कि कांग्रेस जीती हुई बाजी हार गई। तो इसमें कहीं ना कहीं देखा जाए तो कांग्रेस का ओवर कॉन्फिडेंस उसको ले डूबा। ओवर कॉन्फिडेंस की सत्ता में आ ही रही हैं, पहले से ही बस ढोल बजने लगे, नगाड़े बजने लगे। पहले ही लगा कि भाई कौन मुख्यमंत्री बनेगा, ये पहले ही रणनीति बनने लगी। तो वही गुटबाजी कहिए, रणनीति कहिए, जो कहिए, वहीं नरेंद्र मोदी, अमित शाह और जेपी नड्डा की रणनीति, जो नीति होती है चाणक्य नीति, हारी हुई बाजी कैसे जीत में तब्दील की जाए, पल, पलटी जाए, तो अमित शाह और मोदी जी की रणनीति काम आई, जेपी नड्डा की रणनीति काम आई।
रणनीति या गुटबाजी सर?
और एक संदेश है बहुत बड़ा कि भाई हारी हुई बाजी कैसे जीती जाती है वो भाजपा से सीखे, कांग्रेस को सीखने की ज़रूरत है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और कांग्रेस जीती हुई बाजी कैसे हार, हारी जाती है तो उसके ताज़ा उदाहरण कांग्रेस पार्टी है। हरियाणा में जो हुआ तो ये एक जो आ रहा था सर्वे कि भाई 24 के चुनाव में मोदी जी 400 से सीधे नीचे 200 के पर आ गए, तो अब हरियाणा में भी जा रहे हैं, जम्मू कश्मीर में भी जा रहे हैं, आप महाराष्ट्र में भी जा रहे हैं, सब जगह लग रहा था कि बिहार में भी जा रहे हैं, झारखंड में भी जा रहे हैं। पूरा एक माहौल बन गया था कि भारतीय जनता पार्टी का अब सफाया हो रहा है, नरेंद्र मोदी हटाए जा रहे हैं। लेकिन हरियाणा चुनाव से नरेंद्र मोदी, अमित शाह और नड्डा ने साबित कर दिया कि भाई अभी उनका जलवा बरकरार है और उनकी रणनीति काम आती है, कैसे चुनाव जीतना है। अब अमित शाह के बारे में बोला जाता है कि चुनाव के माहिर खिलाड़ी हैं, कैसे चुनाव जीता जाता है, कैसे गठबंधन बनाया जाता है। वो 24 आवर अमित शाह, जेपी नड्डा और कहा जाए कि पूरी भारतीय जनता पार्टी 24 घंटे चुनावी रणनीति बनाते रहती है। कैसे चुनाव जीता जाएगा, किसको जोड़ो, किसको हटाओ, किससे नफा, किससे नुकसान, वो करोड़ों रुपए केवल सर्वे पर खर्च करते हैं।
ये भी कहा जा रहा है सर कि जो आम आदमी पार्टी है उसने पहली बार जो है हरियाणा में अपना पाँव फैलाया और कांग्रेस ने ये गलती कर दी कि आम आदमी पार्टी के साथ समझौता नहीं की और उसने तकरीबन दो परसेंट जो है वोट काट लिए। ये वजह रही एक कांग्रेस की हार की।
मैंने बताया ना, ओवर कॉन्फिडेंस, चुनावी रणनीति में फेल हुए कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी अपनी चुनावी रणनीति में कामयाब हुई। अमित शाह, जेपी नड्डा इन चुनाव के पहले केजरीवाल बाहर निकल आते हैं। ये तो भारतीय जनता पार्टी की रणनीति है ना, सरकार चाहिए और वो केजरीवाल बाहर हुए, पहले न्यायालय के माध्यम से ही हुए, लेकिन केजरीवाल बाहर हुए, उन्होंने खेला कर दिया, कांग्रेस उनको फायदा हुआ।
अगर कांग्रेस पार्टी रणनीति अपनाती केजरीवाल के साथ वहाँ, चूँकि झार दिल्ली के आसपास केजरीवाल जी का वोट बढ़ा है, उनके काम का कुछ असर हुआ है, दो ही परसेंट वोट, दो एक परसेंट वोट से अरे भाई ज़्यादा का तो अंतर है नहीं। तो ये बहुत बड़ी रणनीति, राजनीतिक हार कहा जाए इसे, फेलुअर रणनीति कहिए, रणनीति बनाने में फेल हुई कांग्रेस, ओवर कॉन्फिडेंस की भाई जो आज सर्वे आ रहा था क्लीन स्वीप कर रहा है, क्लीन स्वीप कर रहा है, और भारतीय जनता पार्टी अपनी रणनीति बनाती गई कि किस तरह से हारी हुई बाजी को जीतना है। जैसे आप लोकसभा चुनाव में ही ले लीजिए, बिहार लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी जैसे सीधा नीतीश जी के लिए दरवाज़ा बंद कर दिया गया था, नीतीश जी इंडिया गठबंधन के सर्वे सर्वा थे और मुखिया को ही उसने तोड़ लिया। वो पूरा सर्वे करा कर रणनीति बनाए और नीतीश जी उधर गए और बिहार में तीस सीट नहीं तो बिहार में दो अंक में भारतीय जनता पार्टी नहीं आती। तो भाई amitshah हो, नरेंद्र मोदी हो, जेपी नड्डा हो, पूरी भारतीय जनता पार्टी की चुनावी रणनीति बहुत ही अच्छी होती है और वो रणनीति में ज़्यादातर सफल होते हैं उनकी रणनीति।
ये ये बताएं सर कि जिस तरह से आ, कहा जा रहा था कि कांग्रेस जो है हरियाणा में जीतेगी और वहाँ सुनते हैं कि शैलजा और हुड्डा जी में पहले से ही सीएम बनने को लेकर, अपने समर्थकों को टिकट दिलाने को लेकर जमकर गुटबाजी हुई, उसका भी नतीजा रहा कि वे हार का सामना करना पड़ा कांग्रेस को।
मैंने बताया ना, मैंने बताया ना, निश्चित तौर पर पहले ही ऐसा माहौल हो गया कि भाई हरियाणा में क्लीन स्वीप कर रही है भाजपा, कहीं है ही नहीं। और सच्चाई भी थी कि भाजपा एकदम क्लीन स्वीप कर रही थी। मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी में अगर इंटरनल विवाद नहीं रहता और केजरीवाल को अगर मिलाए रहते तो सत्तर के आसपास सीट जीतती। ये स्थिति थी क्लीन स्वीप की। लेकिन दो परसेंट केजरीवाल ने वोट काटा, लगभग डेढ़ से दो परसेंट, उससे लगभग बीस सीटों का नुकसान हुआ, बीस से पच्चीस सीटों का। और बाकी इंटरनल जो पॉलिटिक्स है दोनों की, कांग्रेस की इंटरनल पॉलिटिक्स, आपसी गुटबाजी के कारण हार का सामना करना पड़ा। नहीं तो ये हरियाणा के बारे में तो जम्मू कोई कह ही नहीं सकता था हरियाणा के बारे में कि कांग्रेस हारेगी।
बिल्कुल, अभी जस्ट चुनाव नतीजे आए हैं जम्मू-कश्मीर और हरियाणा के, इसके तुरंत बाद जो है झारखंड में चुनाव होने हैं, अगले महीने नवंबर में चुनाव हो जाएंगे वहाँ। तो क्या लगता है कि इस चुनाव नतीजे का असर झारखंड के चुनाव पर पड़ेगा और झारखंड के बाद जस्ट फिर दिल्ली में चुनाव होने हैं तो वहाँ तक दिखेगा इसका असर?
देखिए, किसी चुनाव का कोई असर आगे के चुनाव पर नहीं पड़ता है, सीधा चुनावी गणित होता है, जोड़ घटाव।
जी जी।
जो चुनावी राजनीति होती है, चुनावी रणनीति होती है। आप याद कीजिए, चौदह में नरेंद्र मोदी फुल मेजोरिटी से क्लीन स्वीप किए थे और बिहार में उनकी सारी रणनीति को नीतीश और लालू ने फेल कर दिया, दोनों मिल गए, सारी रणनीति फेल हो गई। अभी देखिए झारखंड का चुनाव है, तो झारखंड में किस तरह से भारतीय जनता पार्टी कर रही है, जितने छोटे-छोटे दल हैं सबको जोड़ रही है।
बहुत बड़ी पार्टी है, लेकिन फिर भी अपनी सीटें घटा रही है, लोगों को दे रही है, महतो को दिया, nitish kumar को सीट दे रही है, चिराग पासवान को भी सीट दे रही है, तो वो एक एक वोट जोड़ने का काम करती है। और दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन के लोग सब लोग पहले ही सोच लेते हैं कि सत्ता आ गई है, पहले ही ओवर कॉन्फिडेंस, पहले ही सीटों के लेकर मारा मारी। और झारखंड में अगर चुनाव जीतना है तो कैप्टन सीट पर तो झारखंड मुक्ति मोर्चा ही बैठेगी, hemant soren ही बैठेंगे। तो बाकी दल कांग्रेस है, rjd है, चाहे जितने भी घटक दल हैं छोटे-छोटे जो इंडिया गठबंधन के हैं, वामपंथी दल, सब अगर मिलकर चुनाव लड़ेंगे तो निश्चित सफलता मिलेगी। नहीं तो आपसी सीटों में ओवर कॉन्फिडेंस सीट पहले ही जैसे हरियाणा में हुआ उस तरह से अगर करेंगे तो वहाँ भारतीय जनता पार्टी को फिर सफलता मिलेगी।
हरियाणा के हार के लिए आप कांग्रेस में किसे जिम्मेदार ठहराएंगे, rahulgandhi को या फिर वहाँ के स्थानीय नेतृत्व को? क्योंकि rahulgandhi भी वहाँ बढ़ चढ़ करके कैंपेन कर रहे थे।
देखिए, अगर जीत का सेहरा आप नरेंद्र मोदी को देते हैं और rahulgandhi को देते हैं तो हार का सेहरा भी तो उन्हीं के सर फूटेगा ना। और इंटरनल पॉलिटिक्स तो है ही, जहाँ भी इंटरनल पॉलिटिक्स हुई है वहाँ कोई भी पार्टी को, चाहे कांग्रेस हो, rjd हो, भाजपा हो, जहाँ भी जिस क्षेत्र में इंटरनल पॉलिटिक्स होती है वहाँ चुनाव में पार्टी को हार का सामना करना पड़ता है। तो पूरी तरह से देखा जाए तो कांग्रेस की इंटरनल पॉलिटिक्स और चुनावी रणनीति में कहीं ना कहीं चूक हुई, कमी हुई, जिसके कारण हरियाणा में उसको हार का सामना करना पड़ा। और भविष्य में वो रणनीति में अगर झुकना जो सीख गया उसे ही सफलता मिलती है। जैसे
बिहार के लिए भी कुछ संदेश छुपा है इस चुनाव नतीजे में।
निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी तो झुकना जानती है सीट के लिए, एक एक सीट के लिए। आपको याद होगा 19 के चुनाव में, लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी अपनी जीती हुई 5 लोकसभा सीट nitish kumar के लिए छोड़ दी और समझौता किया, उन्हें 40 में 39 सीट मिली। तो दो कदम पीछे हटकर वो जीतना कहते हैं और आप पड़े रहिएगा कि हमारी तो जीती हुई सीट है, हम नहीं दे सकते हैं, तो भारतीय जनता पार्टी जीरो पे आ जाती। तो जीतना कैसे है, रणनीति हार कर भी कैसे जीता जाता है, ये सभी राजनीतिक दलों को भारतीय जनता पार्टी से सीखने की जरूरत है।
तो सुना है आपने, अगर आप सचमुच के योद्धा हैं तो दो कदम पीछे लेना सीखिए और फिर चार कदम आगे बढ़ाने की कुव्वत रखिए, तभी जीत हासिल होगी। और इसी रणनीति पर बीजेपी काम करती है और उसे सफलता भी मिलती है। हरियाणा में यही हुआ। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।